मैं हूं आपके साथ आशीष प्रमोद गोस्वामी। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त आ रही एक बड़ी खबर के साथ। खबर corona update से जुड़ी हुई है। तो बड़ी खबर यह है कि राजस्थान में लगातार कोरोना का संक्रमण डे बाय डे बढ़ रहा है। पिछले 24 घंटों में 100 नए कोरोना के मरीज मिले हैं, जबकि 2 कोरोना संक्रमित मरीजों की मौत भी हुई है। ये एक चिंताजनक स्थिति बनती जा रही है। कोटा और बारां जिले में एक एक मौत दर्ज की गई है। गुरुवार को सबसे अधिक 21 पॉजिटिव केस Jaipur में सामने आए। राज्य में कोविड एक्टिव केसेस की संख्या बढ़कर 294 यानी करीब करीब 300 तक पहुंच गई है। तो ये इस वक्त की एक बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, कोरोना अलर्ट, corona update, क्योंकि कोरोना के मामले काफी तेजी से बढ़े हैं। संख्या जो है वो 294 पहुंच गई है। सबसे ज्यादा चिंताजनक स्थिति यह है कि 2 लोगों की मौत भी हो चुकी है कोरोना की वजह से। 100 नए मामले निकलकर सामने आए हैं। आपको बता दें कि जो 2 मौतें हुई हैं उनमें से एक कोटा और एक बारां जिले में मौत हुई है। गुरुवार को सबसे अधिक 21 पॉजिटिव केस राजधानी Jaipur में मिले हैं। राज्य में कोविड एक्टिव मरीजों के केसों में संख्या जो है वो 294 तक या 294 तक पहुंच चुकी है। आशुतोष हमारे सहयोगी ज्यादा अपडेट्स के साथ कनेक्ट हो गए हैं फोन लाइन पर। आशुतोष, काफी तेजी से इन बिटवीन ये कोरोना के मामले बढ़े हैं, मौजूदा स्थिति क्या है पूरे प्रदेश में कोरोना की?
देखिए, ये प्रदेश के लिए एक चिंता की बात है, कहीं ना कहीं अलर्ट बढ़ाने वाली बात है कि लगातार राजस्थान के अंदर कोरोना का संक्रमण का जो दायरा है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो 100 नए संक्रमित जो है बड़ी संख्या में दर्ज किए गए हैं और एक साथ ये राइज देखने को मिल रहा है। आप देखिए कि कल 61 केसेस, 61 जो केसेस थे वो दर्ज किए गए थे और कल तक पूरे राजस्थान में कोविड एक्टिव केसेस जो थे वो 233 थे और आज कोविड एक्टिव केसेस पूरे राज्य में बढ़कर 294 हो चुके हैं। गंभीर बात आज ये है, चिंता की बात यह है कि आज 2 मौत भी कोरोना संक्रमित मरीजों की कोटा और बारां जिले में एक एक मौत दर्ज की गई है। तो ये कहीं ना कहीं चिंता बढ़ा रही है कि क्या कोरोना का संक्रमण एक बार फिर से बढ़ रहा है। अब इसके अंदर एक्सपर्ट की तरफ से अभी तो कोई बहुत ज्यादा स्पष्ट स्थिति जो है वो साफ नहीं की गई है, लेकिन पूरे राजस्थान के अंदर किसी तरह का कोई अलर्टनेस जो है वो खास तौर पे देखी नहीं जा रही है। कुछ जिले ऐसे हैं जहां अपने स्तर पे जो स्थानीय प्रशासन है वहां उन्होंने सख्ती की है, लेकिन राजधानी Jaipur की जहां तक बात करें अभी तक कोई जो तमाम सार्वजनिक स्थान है, चाहे रेलवे स्टेशन की बात करें, बस स्टैंड की बात करें, किसी तरह के कोई खास दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए। क्योंकि आज की भी अगर बात करते हैं तो सबसे ज्यादा 21 जो नए संक्रमित हैं वो राजधानी Jaipur में ही दर्ज किए गए।
ठीक है, बहुत शुक्रिया आशुतोष इन तमाम जानकारियों को साझा करने के लिए, तमाम अपडेट कोरोना से जुड़ी हुई दर्शकों तक पहुंचाने के लिए।